तो दोस्तों आप दे सकते हैं ये टेसू के फूल है जो कि हमारे 36 गड़े बहुत ही ज़्यादा पाई जाते दोस्तों ये और मैं अभी हूँ बिलासपूर कोटा में ग्राम कुवारी मुंड़ा के पास आप दे सकते दोस्तों इस पेड़ को जिसे हम 36 गड़ी में बहुत ही प्रक्षात पर्सा का पेड़ बूलते हैं दोस्तों इसके फूल इतने खुशके हैं दोस्तों आप यहाँ जिधर भी देखेंगे वहाँ पर आपको इसके फ्लावर पेड़ के पौदर दिखेंगे दोस्तों पेड़ पौदर ही ने जर आएंग दोस्तों आपको पूरा खेट और जंगल दोस्तों इससे भरा हुआ है टेशू के फूल से कि दोस्तों सहरों में तो यह निजारा देखने नहीं मिलता आप देख सकते हैं ग्रामी डंचलों में कि दोस्तों इसके फूल से होली भी खेला जाता है दोस्तों कलर बनाकर यह बहुत फेमास है दोस्तों टेशू के फ्लावर पर्शा के फूल आप देख सकते हैं कि दोस्तों आप इस खुबसूरत से फूल को देख सकते हैं जो कि बिल्कुल एक दहकते अंगारे की तरह लग रहा है और पुराने जमाने दोस्तों बहुत सारे कवियों ने इसके बारे में कवी कविता बहुत उल्ले के हैं दोस्तों इस खुल के बारे में आप इसी गुच्छे को देख सकते दोस्तों जो बहुत ही मनमुग्द करने वाले हैं पेड़ के पत्ते पुरा सुक चुके दोस्तों और जड़ गए यहां से इसमें इतने खुबसूरत फूल लगे हुए हैं इस बिल्कुली आकर्चकश नहीं जारे दोस्तों आप देख सकते इस पुल के कर्षा के है हाई innovator झाल झाल